हेलो दोस्तों, आज हमारे साथ है all new 2024 Mahindra e Alfa super electric three wheeler auto. आज हम जानेंगे इस ऑटो के बारे में कि इसमें आपको क्या क्या फीचर मिलेंगे, साथ में जानेंगे इसकी price and battery, motor and seating capacity. सारी इन्फॉर्मेशन आपको इस वीडियो में मिलेगी, तो वीडियो को आपको एंड तक देखना है जिससे आपको इस ऑटो की संपूर्ण जानकारी मिल सके। और एक वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। इसमें आपको फ्रंट में अल्फ़ा सुपर की फ्रंट में बैजिंग मिल जाती है। और दोस्तों महिंद्रा ई अल्फ़ा सुपर, इसमें आपको ऐसी कुछ की मिल जाती हैं, दो आपको नॉर्मल की मिलेंगी दोस्तों। और दोस्तों महिंद्रा ई अल्फ़ा सुपर की ये हैं गोल शेप में हेलोजन बेस हेडलैम्प, और कॉर्नर पर आपको टर्न इंडिकेटर मिलेंगे। बीच में महिंद्रा का लोगो मिलेगा, अल्फ़ा सुपर की बैजिंग मिलेगी, सिंगल वाइपर मिलेगा। काफ़ी बड़ी आपको विंडशील्ड मिल जाती है, ब्लैक आपको मडगार्ड मिल जाता है। इसमें आपको फ्रंट में कॉइल स्प्रिंग सस्पेंशन मिलेंगे। और यह दोस्तों इसके टायर, टायर साइज़ की बात करें तो आपको इस ऑटो में मिल जाते हैं चार पचास टेन इंच के आपको टायर मिलेंगे। ये है इसके रियर व्यू मिरर, दोनों साइड मिलते हैं आपको। इधर आपको एक टूल बॉक्स मिल जाता है जिसको आप लॉक एंड अनलॉक कर सकते हो। और दोस्तों इसमें आपको मिल जाती है इसकी बैटरी। इसमें आपको मिलती है दोस्तों 140 ए एच की बैटरी, एक one point six four kilowatt की पीक पावर देगा, बाईस न्यूटन मीटर की टॉर्क निकालेगा दोस्तों। यह इसका बैक का कंप्लीट लुक। काफ़ी बढ़िया ऑटो मिलता है दोस्तों, काफ़ी कम रेंज में आपको मिलेगा। यह है इसकी शानदार टेल लैम्प, पीछे नंबर प्लेट लगवा सकते हो, अल्फ़ा सुपर की बैजिंग मिलेगी, पीछे सेफ्टी के लिए छोटा सा मडगार्ड मिलेगा और पीछे आपको लीफ स्प्रिंग सस्पेंशन मिलेंगे दोस्तों। काफ़ी शानदार आपको ग्राउंड क्लियरेंस मिल जाती है इस ऑटो में। इसमें एक सौ अड़तीस एम एम की आपको ग्राउंड क्लियरेंस मिलेगी। शानदार बढ़िया आपको सीटें मिल जाती हैं, काफ़ी स्पेस मिलेगा। डी प्लस फोर की आपको सीटिंग कैपेसिटी मिलेगी, काफ़ी स्पेस मिल जाती है दोस्तों। और दोस्तों इसके नीचे आपको स्पेयर व्हील मिल जाता है एंड चार्जर, बोर्ड चार्जर मिल जाता है। काफ़ी शानदार सीटें मिलेंगी आपको ड्राइवर एंड पैसेंजर के लिए। और यह दोस्तों इसकी ड्राइवर सीट, इसमें आपको बैक रेस्ट भी मिलेगा ड्राइवर के कंफर्ट के लिए। काफ़ी स्पेस मिलेगी, शानदार आपको इसमें न्यू डैशबोर्ड मिल जाता है।
काफ़ी लेग रूम मिलेगा। इधर आपको कुछ कंट्रोल मिलेंगे वाइपर एंड लाइट के, थोड़ी सी स्पेस मिलेगी। ये इसके हैंडल बार, इसमें आपको एक आगे के लिए एक पीछे के लिए गियर मिलेगा। लो हाई मीडियम भी मिला मिल जाता है आपको। ये ब्रेक लीवर, हैंड ब्रेक, यहाँ को यहाँ पे आप चाबी को लगा सकते हो। और ये दोस्तों इसका शानदार इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर, इसमें आपको डिजिटल इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर मिलता है जिसमें आपको सारी इन्फॉर्मेशन मिलेगी, जैसे कि रेंज के बारे में, चार्जिंग के बारे में, स्पीड के बारे में, टेम्परेचर एंड सारी वार्निंग लाइट मिलेंगी। काफ़ी शानदार गाड़ी है दोस्तों। इसमें आपको बता दूं पाँच सर्विस फ्री मिलती है आपको कंपनी की तरफ से। अठारह मंथ की बैटरी की वारंटी मिल जाती है, एक साल की व्हीकल की वारंटी मिल जाती है इस ऑटो में। रेंज की बात करें तो आपको पचानवे प्लस की रेंज मिल जाती है। चार्जिंग टाइम की बात करें तो आपको चार से पाँच घंटे ये चार्जिंग टाइम है इसका, ये चार से पाँच घंटे में फुल चार्ज हो जाता है। इस गाड़ी का व्हील बेस है इक्कीस सौ अड़सठ एम एम का और इस ऑटो का जी बी डब्ल्यू है सात सौ बानवे के जी का। कुल वजन है इस गाड़ी का चार सौ बारह के जी का। Seating capacity D plus four की मिलेगी। स्ट्रॉन्ग मेटल बॉडी मिल जाती है आपको। शानदार टर्निंग रेडियस मिलेगा सत्रह सौ पचास एम एम का। और दोस्तों इसमें आपको एक्सीडेंटल इंश्योरेंस कवर मिलता है दस लाख रुपए का सेफ्टी के लिए। इस गाड़ी की लेंथ है सत्ताईस सौ अस्सी एम एम, विड्थ है नौ सौ पचानवे एम एम, हाइट मिलेगी सत्रह सौ चौरानवे एम एम। और दोस्तों अब लास्ट एंड बात कर लेते हैं कीमत की, तो आपको बता दूं Mahindra e Alfa super twenty twenty four ये गाड़ी आपको मिल जाती है एक लाख अट्ठावन हज़ार नौ सौ अस्सी रुपये में। video aapko pasand aaya ho तो video को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। Thank you so much.